नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे स्किन ज्ञानी चैनल में। दोस्तों, आज का वीडियो आपकी नॉलेज इंप्रूवमेंट के लिए है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे diaper rashes disease के बारे में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम diaper rashes disease के बारे में हम विस्तार से जानेंगे, जिसमें हम जानेंगे इस रोग के परिचय के बारे में, इस रोग के कारण के बारे में, इस रोग के लक्षण के बारे में और इस रोग के इलाज जो नॉर्मल हम जिसमें बचाव कर सकते हैं तो उसके बारे में, और साथ ही इस रोग के एलोपैथिक treatment के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक ही निवेदन है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा देना ताकि अपने इस चैनल पर जो भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे इसके परिचय को। दोस्तों, diaper rashes disease के परिचय में मैं आपको बता दूं कि डायपर जो गीला हो उससे काफ़ी लंबे समय तक ढकी हुई त्वचा पर आहिस्ता विस्फोट या रैशेस हो जाते हैं, जिसे हम diaper rashes बीमारी कहते हैं। यानी कि अगर बच्चे को हम जो डायपर पहनाते हैं, अगर वो डायपर्स अगर एक लंबे समय तक गीला रहता है तो वहाँ पर उसकी जो स्किन है, जिस डायपर्स के नीचे उसकी स्किन रहती है, तो वहाँ पर उस बच्चे को इन्फेक्शन हो जाता है, जिस वजह से उसकी स्किन है वो लाल हो जाती है या फिर वहाँ पर छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं। तो इस बीमारी को हम diaper rashes बीमारी कहते हैं। तो दोस्तों, अब जानेंगे हम इस बीमारी के कारण के बारे में। दोस्तों, diaper rashes disease के कारण के बारे में आपको बता दूं, दोस्तों यह विस्फोट या फिर रैशेस काफ़ी लंबे समय तक त्वचा के गीले और गंदे रहने के कारण होते हैं। दोस्तों, इसमें अगला कारण है मल, मूत्र और पसीना आदि के कारण मूलाधारीय क्षेत्र। दोस्तों, मैं जहाँ पर आपको मूलाधारीय क्षेत्रों के बारे में बता दूं, दोस्तों छोटे बच्चों के जो गुप्तांग हैं या फिर जननांग हैं, उनके आसपास के क्षेत्र जो होते हैं उनको हम मूलाधारीय क्षेत्र कहते हैं। मल, मूत्र और पसीना आदि के कारण मूलाधारीय क्षेत्र गंदा बना रहता है और मूत्र और पसीना आदि में पाए जाने वाला अमोनिया के रिएक्शन के कारण भी यह diaper rashes रोग होता है। तो दोस्तों, ये तो रही हमारे diaper rashes disease के कारण के बारे में। अब बात करते हैं इस रोग के लक्षण के बारे में। दोस्तों, diaper rashes disease के लक्षणों में इसमें हमारा सबसे पहला लक्षण है छोटे बच्चे या फिर शिशुओं के मूलाधारीय क्षेत्र, जो कि मैंने पूर्व में आपको बता दिया है कि मूलाधारीय क्षेत्र क्या होते हैं, कि त्वचा लाल, अधिक सूखी, मोटी और पपड़ीदार हो जाती है। दोस्तों, इसमें दूसरा लक्षण होगा बहुत ही जल्दी संक्रमण के कारण त्वचा पर, प्रभावित त्वचा पर बहुत सारी छोटी-छोटी फुंसियाँ निकल आती हैं। और दोस्तों, इसमें अगला लक्षण होगा कुछ छोटे शिशुओं में घाव यानी कि अल्सर भी हो जाते हैं।
और दोस्तों, इसमें अगला लक्षण होगा बच्चों को चिड़चिड़ापन रहता है, यानी कि बच्चे बार बार रोते रहते हैं। और दोस्तों, उनके रोने का कारण जो रैशेस होते हैं उनमें थोड़ी सी खुजली या फिर उनमें थोड़ी सी जलन रहती है, उस कारण से बच्चों में चिड़चिड़ापन और बच्चे बार बार रोते रहते हैं। तो दोस्तों, ये तो रही हमारे diaper rashes disease के लक्षण के बारे में। अब बात करते हैं हम इसके treatment में कुछ जो बचाव रहेंगे उनके बारे में। दोस्तों, diaper rashes के डिसीज में मैं जहाँ पर जो इलाज बता रहा हूँ, तो दोस्तों अभी इसमें जो इलाज मैं स्टार्टिंग में अभी आपको बता रहा हूँ, ये कुछ बचाव वाली चीज़ें हैं जिसमें आपको, जैसे आपका जो बच्चा है अगर वो डायपर्स पहनता है तो उसमें कुछ आपको सावधानियाँ रखना होता है। तो जिसमें हमारे सबसे पहला treatment, मतलब एक तरीके से हम उसको treatment ही बोल सकते हैं, तो जिसमें हमारा सबसे पहला treatment रहेगा कि बच्चे के मल या फिर मूत्र त्याग करने पर हर बार बच्चे को ठीक प्रकार से या फिर बच्चे की ठीक प्रकार से सफाई करना चाहिए। उसके बाद में दूसरा है हमारा, अगर बच्चे का डायपर गीला हो जाता है तो उसे हर बार सूखा या फिर नया डायपर पहनाना चाहिए। दोस्तों, इसमें अगला treatment रहेगा, यानी कि एक तरीके से सावधानी रहेगी, तो गंदी चड्डी को अच्छी तरीके से साबुन से धोकर उस पर इस्त्री कर लेना चाहिए। दोस्तों, इस्त्री यहाँ पर इसलिए कर लेना चाहिए ताकि अगर उस चड्डी पर जितने भी जो कीटाणु होंगे वो इस्त्री की गर्माहट से मर जाते हैं। और दोस्तों, इसमें अगला treatment रहेगा हमारा, बच्चे की सफाई नॉर्मल साबुन से नहीं करना चाहिए। दोस्तों, बच्चों में यूज करने के लिए ऐसे बहुत से साबुन आते हैं जिनको हम उसमें बच्चे के लिए यूज कर सकते हैं, जिनमें कास्टिक सोडा की मात्रा कम होती है, तो ऐसे साबुनों को हम बच्चों की साफ़ सफाई में यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो रही हमारे diaper rashes disease के इलाज में जो सावधानी हमको रखनी चाहिए उसके बारे में। अब जानेंगे हम diaper rashes disease के इलाज में जो एलोपैथिक इलाज हम बच्चे को क्या दे सकते हैं उसके बारे में। दोस्तों, diaper rashes के treatment यानी कि जहाँ पर हम एलोपैथिक treatment बता रहे हैं, दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बच्चे में अगर जिस तरीके की रैशेज समस्या जो आती है तो इसमें आपको बामतम कोई भी क्रीम या फिर जेल या फिर ointment ही लगाना चाहिए। तो मेडिसिन या दवा जो मुख्य द्वारा जो दवा वगैरह है वो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद में ही बच्चे को देना चाहिए। तो दोस्तों, इसमें हमारी सबसे पहली क्रीम है डर्मासील क्रीम, जो कि जिंक ऑक्साइड यानी कि इसमें जिंक ऑक्साइड ड्रग रहता है। तो दोस्तों, इसको हम रात में एक बार सोते समय प्रभावित एरिया पर लगाते हैं। दोस्तों, उसके बाद में अगर बच्चे को कैंडिडा एल्बिकेंस कवक का अगर संक्रमण हुआ तो इसमें हम माइकोनाजोल ड्रग की हम कोई भी क्रीम, जेल या फिर ointment जैसे क्रीम डेकनाजोल या फिर माइकोनाजोल को हम दिन में दो बार प्रभावित एरिया पर लगाते हैं। और दोस्तों, इसमें मैं आपको एक घरेलू नुस्खा बता दूं कि बच्चे को नंगा करके यानी कि उसके जितने भी जो कपड़े हैं जो जहाँ पर उसको जो रैशेज़ की समस्या भई है वहाँ से उसके डायपर्स वगैरह या चड्डी वगैरह को उतार कर धूप में उसको कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए बच्चे को धूप में रख दें। और याद रखें, धूप उसके जो प्रभावित एरिया है उस पर ही पड़ना चाहिए और लगभग आपको 10 से 15 मिनट बच्चे को धूप से उठा लेना चाहिए। और उसके बाद में ये जो प्रक्रिया मैं आपको बता रहा हूँ इसको लगभग आपको दिन में एक ही बार करना, इसमें आप बच्चे को फ़ायदा पड़ता है तो ठीक है, और नहीं पड़ता तो अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उनको भी ऐसी ही नॉलेज मिल सके। और साथ ही अगर आप कुछ भी मुझसे पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं वहाँ पर आपका सौ परसेंट आपको उसका जवाब दूंगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को दबा देना ताकि अपने इस चैनल पर जो भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।